Hi guys, welcome back to my channel. मैं हूं सुगम और मेरे चैनल पर फिर से एक बार आपका स्वागत है। तो अगेन मैं आज आप लोगों के साथ एक हेयर केयर वीडियो और एक वेट लॉस का वीडियो शेयर करने वाली हूं, क्योंकि जो मैंने कल का वीडियो शेयर किया था हेयर केयर का, विंटर हेयर केयर का, उसमें मेरे पास बहुत सारे मैसेज ऐसे आए हैं कि लोगों को ठंड में इचिंग की प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा होती है होती है डैंड्रफ की प्रॉब्लम भी बहुत ज़्यादा होती है। डैंड्रफ की प्रॉब्लम आपकी मेथी वाटर से भी जाएगी, लेकिन आज की रेमेडी जो है वो हंड्रेड परसेंट मतलब जाना ही जाना है उसे। मेथी सीड से फिर भी आपका नाइन्टी परसेंट हो सकता है टेन परसेंट बच जाए, लेकिन ये जो आज की रेसिपी मैं बताऊंगी इससे आपका हंड्रेड परसेंट डैंड्रफ जाएगा, स्कैल्प की जितनी भी ईचिंग है वो जाएगी, और जिन लोगों की भी स्कैल्प बहुत ज़्यादा ऑयली रहती है ये उससे भी आपको निजात दिलाएगा। और दूसरी रेमेडी है वेट लॉस के लिए। तो एक तीर से आज मैं दो निशाने करने वाली हूँ, यानी एक चीज़ से आप दो चीज़ कर सकते हैं, यानी कि अपने हेयर केयर भी कर सकते हैं और वेट लॉस भी कर सकते हैं। तो टाइम को वेस्ट ना करते हुए चलिए चलते हैं वीडियो की तरफ। लेकिन उससे पहले जिन्होंने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है वो फर्स्ट ऑफ ऑल मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और उसके बगल में एक जो बेल आइकन लगी है उसे प्रेस करना ना भूलें, ताकि आप मेरे लेटेस्ट वीडियो का अपडेट पा सके। तो चलिए चलते हैं वीडियो की तरफ। तो फ्रेंड्स, इस रेसिपी को बनाने के लिए आपको यहाँ पे चाहिए first of all apple cider vinegar. अब एप्पल साइडर विनेगर तो मार्केट में बहुत सारे हैं। अब आप ये कंफ्यूज होंगे कि मैं कौन सा एप्पल साइडर विनेगर लूँ या मैं कौन सा मैं पर्सनली कौन सा यूज़ करती हूँ। तो फ्रेंड्स, मैं पर्सनली यूज़ करती हूँ न्यूट्री लाइफ का ये एप्पल साइडर विनेगर। ऑलरेडी तीन चार बॉटल फिनिश हो चुकी हैं। ये एक न्यू बॉटल थी तो मैंने सोचा आप लोगों के साथ इसका रिव्यू करूँ तब इसे ओपन करूँ। और ऐसे तीन बॉटल्स मेरे पास और अवेलेबल हैं, जो एक किचन में रहती है और एक मेरे डाइनिंग टेबल पे रहती है, क्योंकि मैं ही नहीं फैमिली के और मेंबर्स भी इसे यूज़ करते हैं। और अगर आप ये प्रोडक्ट खरीदना चाहते हैं तो इसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया है, आप जाके फ्री होके चेकआउट कर सकते हैं। अब मैं बात करूंगी कि सिर्फ यही एप्पल साइडर विनेगर क्यों, क्योंकि मैं और जबकि मार्केट में बहुत सारे ईजिली अवेलेबल प्रोडक्ट हैं। फ्रेंड्स, इस एप्पल साइडर विनेगर को मैं इसलिए यूज़ करती हूँ क्योंकि फर्स्ट ऑफ ऑल ये जो है वो रॉ है और अनरिफाइंड है। अब आप सोचेंगे कि अनरिफाइंड चीज़ें मैं क्यों यूज़ कर रही हूँ जबकि अनरिफाइंड चीज़ें नहीं यूज़ करना चाहिए। फ्रेंड्स, जितनी भी नेचुरल चीज़ें हैं वो अनरिफाइंड ही यूज़ करना चाहिए, रॉ यूज़ करना चाहिए। यानी कि अगर आप इसे बहुत ज़्यादा प्योर कर देंगे तो इसके गुण चले जाएंगे। जैसे कि आपने सुना होगा कि जब हनी जो है वो प्योर होता है तो वो काफ़ी इफेक्टिव होता है, लेकिन वो फॉर्म करके और रिफाइंड करके उसकी जितनी भी गुणवत्ता है वो चली जाती है। इसीलिए बोलते हैं कि लोग कि रॉ और अनरिफाइंड शहद यूज़ करो। और इस इसीलिए मैं बोलती हूँ कि जो भी एप्पल साइडर विनेगर है वो आप रॉ यूज़ करिए, अनरिफाइंड यूज़ करिए। और मतलब ये goodness of mother, just like mother आपको ट्रीट करती है, वो ये इस तरह उस तरह से आपको ट्रीट करने वाला है। तो इस कंपनी का मैं न्यूट्रीलाइफ न्यूट्रीलाइफ का यूज़ करती हूँ। इसका एक क्लोज लुक मैं भी आपको देती हूँ। और मतलब दो तीन बॉटल ईजिली अवेलेबल है और मेरे पास आप मान के चलिए कि तीन से चार बॉटल हमेशा रहती हैं, क्योंकि मैं तो इसे यूज़ करती हूँ करती हूँ मेरे हस्बैंड यूज़ करते हैं, मेरे जो इन लॉज हैं वो भी यूज़ करते हैं, क्योंकि एक एज आने के बाद बॉडी को फिट रहने की ज़रूरत होती है और ये जितने भी बॉडी के अंदर की गंदगी है वो उसे बाहर निकालती है, क्योंकि एक एज आने के बाद कहीं ना कहीं बॉडी में बहुत ज़्यादा गंदगी भर जाती है और हमें अपनी बॉडी को क्लीन करने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत होती है।
तो फ्रेंड्स, इस ड्रिंक को बनाने के लिए फ़र्स्ट ऑफ ऑल आपको आधा कप गर्म पानी चाहिए, छोटा वाला फुल कप। और ये है मेरा एप्पल साइडर विनेगर जो रॉ है, अनरिफाइंड है, पूरी तरह से मतलब नेचुरल है, जिसे आप बोल सकते हैं हंड्रेड परसेंट नेचुरल है। कोई भी इसमें कलर या कुछ भी आर्टिफिशियल कलर नहीं मिला हुआ है, जो भी है नेचुरल है। इसीलिए मैं इसे प्रेफर करती हूँ क्योंकि किसी भी चीज़ की शुद्ध चीज़ मिलना बहुत मुश्किल है। और बहुत सारे जब मैंने सर्च किया नेट पे तब मुझे जाके ये प्रोडक्ट मिला और काफ़ी नेचुरल है, मैं यूज़ कर रही हूँ काफ़ी टाइम से। और आपको टू टेबल स्पून इस गर्म पानी में डालना है और तीनों टाइम के खाने के आधे घंटे पहले आप इसे लीजिए। एक ग्रीन कॉफ़ी कैप्सूल साथ में ले लीजिए, खाइए, then उसके आधे घंटे बाद आपको इसे पीना है। ये हो गया। हेयर के पी एच लेवल को ये काफ़ी मेंटेन करता है स्कैल्प की। तो चलिए आगे बताती हूँ कि हेयर पे इसे आपको कैसे यूज़ करना है।
तो इसे आपको बालों पे कैसे यूज़ करना है, जब भी आप नहाने जाओ, अपने बाल वॉश कर रहे हो, जैसे मैं भी नहाने जा रही हूँ और अपने बाल वॉश करना है, तो मैंने सोचा फर्स्ट ऑफ ऑल आपको बता दूँ, इसका वीडियो बना दूँ, then मैं फिर बालों को वॉश करती हूँ। तो आप जैसे नॉर्मल शैम्पू करते हो, आपको शैम्पू करना है, उस दिन आपको कंडीशनर यूज़ नहीं करना है। जिस दिन आपको एप्पल साइडर विनेगर वाला प्रोसेस अपनाना है तो उस दिन आपको कंडीशनर अप्लाई नहीं करना है। Then आपको पानी लेना है थोड़ा सा, जितना भी मतलब आफ्टर शैम्पू जितना भी एक उसमें आपका पानी जो है वो मतलब पूरे बाल में आ जाए, वरना आप ज़्यादा लीजिएगा। उसके बाद एप्पल साइडर विनेगर अगेन आपको लेना है और आपको इसमें अप्रॉक्स टू टेबल स्पून और इसको अच्छे से मिक्स करके और अपने बालों पे अप्लाई करना है। यानी जो लास्ट वाला आप अपने बालों में वॉश करने के लिए पानी डालेंगे वो यही होगा। इससे क्या होगा, इससे आपके बाल जो हैं वो बहुत अच्छे से कंडीशनिंग होगी बालों में, स्कैल्प में इचिंग नहीं होगी और मतलब बहुत अच्छा टेक्सचर मिलेगा आपको बालों को और शाइनिंग भी आएगी, एक जो नेचुरल शाइन है वो आएगी और डैंड्रफ भी जाएगा आपके बालों से। तो इस तरह से आपको अपने हेयर्स के पे अप्लाई करना है। और जो इसके पहले बताया था मैंने वेट लॉस के लिए, बहुत ही जल्दी मैं स्किन के लिए भी इसको बताऊंगी कि स्किन पे इसे कैसे यूज करना है। यानी अगर आप इसे एक बॉटल मंगा लेंगे ना तो हर तरह से सोल्यूशन आपका हो जाएगा, वेट लॉस करने में भी, हेयर के लिए भी और स्किन के लिए भी, मतलब सब तरह से ये आपके यूजर्स में रहेगा।
तो अगर ये मतलब पर्टिकुलर ये प्रोडक्ट चाहते हैं तो इसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। सो, आपने देखा पूरे प्रोडक्ट में कितनी इजी रेसिपी है। जस्ट मॉर्निंग में आपको पीना है। अगर आप ज़्यादा वेट लॉस करना चाहते हो तो आप दोपहर में ले सकते हो, रात में ले सकते हो। ये बॉडी To बॉडी डिपेंड करता है कि कितना वेट लॉस हो, लेकिन बॉडी की जितनी भी गंदगी है वो उसे टॉक्सिन को बाहर निकालेगा, वेट को बहुत अच्छे से मैनेज करेगा, इंचेस आपके लॉस करेगा, स्किन पे एक बहुत अच्छा सा ग्लो देगा, हेयर की स्कैल्प को इचिंग से बचाएगा और ठंड में जितनी भी डैंड्रफ की प्रॉब्लम है उसे हटाएगा, और अगर आपकी बहुत ज़्यादा ऑयली स्कैल्प हो जाती है तो उसे सही करेगा। और नेक्स्ट वीडियो में मैं बात करूंगी कि आप एप्पल साइडर विनेगर से अपने फेस को किस तरह से शाइनी लुक दे सकते हैं, किस तरह से मैं अपने फेस को एक शाइनी लुक देती हूँ। इवन मैं मेकअप नहीं भी अप्लाई करती हूँ, जस्ट मेकअप के नाम पर मैं लिप कलर यूज़ करती हूँ और आईलाइनर यूज़ करती हूँ, और वीडियो में मैं कुछ भी नहीं अप्लाई करती हूँ, वरना मुझे रोज़ वीडियो शूट करने होते हैं, दिन में तीन तीन चार चार शिफ्ट करनी पड़ती है। और और अगर मैं उस पर मेकअप अप्लाई करूँगी तो स्किन का टेक्सचर है बिल्कुल चला जाएगा, स्पॉट्स आ जाएंगे। तो इसलिए मैं कोई भी बेस मेकअप अप्लाई नहीं करती हूँ अपने फेस पे। कोशिश करती हूँ कि इन्हीं सब नेचुरल तरीके से मैं अपने फेस को एक ग्लो दूँ, जिससे कि विदाउट मेकअप भी मैं काफ़ी अच्छी लगूँ। और इस पर्टिकुलर प्रोडक्ट को अगर आप ख़रीदना चाहते हैं तो इसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, आप जाके चेक कर सकते हैं कि किस तरह से आपको इसे परचेज़ करना है। सारा सब कुछ है वहाँ पे, तो एक बार चेकआउट ज़रूर करिएगा। दो तीन जगह पे आप चेक कर सकते हैं कि क्योंकि हर जगह रेट अलग अलग होते हैं, तो मैं किसी एक साइट पे नहीं बोल सकती, और मैं इसलिए रेट भी नहीं बताती हूँ कि कहीं ना कहीं कभी ऑफर्स के तहत आपको कम रेट में भी मिल जाए। तो एक बार चेकआउट जरूर करिएगा, जितनी भी साइट्स हैं कहाँ जहाँ पे आपको कम मिले वहाँ पे आप इसे ज़रूर परचेज़ करिएगा। और कोई भी इससे रिलेटेड क्वेश्चन हो तो मुझे आप पूछ सकते हैं, मुझे मेल कर सकते हैं sugam dot amit at the rate dot com. आप इंस्टाग्राम शाइन करके, और आप मेरे फेसबुक पेज को भी लाइक कर सकते हैं, फैट टू ऑसम नाम से है, तो आप वहाँ पे भी जाके मुझे फॉलो कर सकते हैं। और कोई भी क्वेश्चन हो तो इस वीडियो के नीचे ज़रूर आप मुझसे पूछ सकते हैं। तो बहुत ही जल्दी मिलती हूँ मैं आपसे एक नए वीडियो के साथ, नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।